COVID-19 स्वास्त कर्मचारी मंगलवार को एक जूट होकर कलेक्टर कार्याल जन्सुनवाई में पहुचे और COVID-19 स्टाफ की सेलरी देने की मांग को लेकर एक आवेदन दिया कोविड-19 के स्वास्त कर्मचार्यों ने ग्यापन में बताया कि सभी कोविड-19 स्टाफ की सेलरी पिछले तीन माहा से नहीं मिली है सिये में चोयम अकाउंटेंट के पास गए तो उनका कहना था कि बजट नहीं आया है जिससे सभी स्टाफ को आजी विकाग चलाने में कटनायों का सामना करना पड़ रहा है ग्यापन सोप सभी स्टाफ ने जल्द सेलरी देने की मांग की है साथ ही कई समस्या और बें बताई है और अब भी हम सेमेच वसर को दिपावली पे भी लेके गए दिपावली पर हम ग्यापन देने गए थे तब भी यही बोला गया था कि हमारे जो डेम है वो याले डालने वाले खुटी पर हैं हम जब आस पर गोपाल जी शर्मा कोई नाम से हैं वह पर जो जो रिटांगे उनग करिये लोगतahhता होई उसके बहुत आद अज चंपन बाहए हैो और प्र में चाहिं भी आपस्तित है कि आपको δेंगे सेलेरी की दिक्कत या instructor कोई पली से घुक्राइम चल रही है और व्यकों सेबर चनाय स करें बोड़न दायर को अपस्तित नेसे तो हैं और उसमें हमारी जो ड्यूटी चल रहे हैं उन्हों बज़े से शाम को छे बज़े तक हमको रहना पड़ता है तो हमें टाइम नहीं मिलता है उसी हिसाब से हमने आज मंगलवर का दिन ताई किया था सभी कोईडी स्टाफ ने और आज यहां पर हम जन सुनवाई में अपना आविधन देने आए हैं हमारे पास टाइम नहीं है क्योंकि हमारे ड्यूटिया मॉनिंग नो बज़े से शाम की छे बज़े तक ड्यूटी लगए